आप सभी लोगों ने Bollywood फिल्म Ram Teri Ganga Maili तो जरूर देखी होगी। इस फिल्म को दर्शकों के द्वारा काफी ज्यादा पसंद किया गया था और ये फिल्म उस साल की ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। इस फिल्म की कहानी दर्शकों को बहुत अच्छे से याद है, जहां फिल्म में हर किरदार ने अपने उम्दा अभिनय से हर किसी को अपना दीवाना बना लिया था और एक ऐसा ही किरदार था गंगा का, जिनके बोल्ड अवतार ने हर किसी को अपना दीवाना बना दिया था और आज भी इनका ये किरदार हर किसी को बखूबी याद है। लेकिन आज हम आपको फिल्म Ram Teri Ganga Maili में गंगा का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री से रूबरू करवाने वाले हैं कि आखिर आज वो कहाँ हैं, क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं। तो डियर सब्सक्राइबर्स, चलिए जानते हैं कि फिल्म Ram Teri Ganga Maili में गंगा का किरदार निभाकर फेमस हुई अभिनेत्री आज कहाँ हैं। फिल्म Ram Teri Ganga Maili में गंगा का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री का नाम Yasmin Joseph है, लेकिन Bollywood इंडस्ट्री में इन्हें Mandakini के नाम से जाना जाता है, जिनका जन्म 30 जुलाई उन्नीस को हुआ था। अगर बात करें इनके अभिनय करियर की तो बचपन से ही इन्हें एक्टिंग का शौक था। एक बार राज कपूर साहब अपने किसी फिल्म की शूटिंग के लिए Meerut गए थे तो वहीं उनकी नजर Mandakini पर पड़ी और उन्होंने Mandakini को देखते ही अपनी फिल्म Ram Teri Ganga Maili के लिए ऑफर दे दिया। उस ऑफर को स्वीकार करते हुए Mandakini ने इस फिल्म में काम करने के लिए हामी भर दी। इस फिल्म में इनके साथ राजीव कपूर भी नजर आए थे। फिल्म में इनके झरने वाले सीन ने इस फिल्म को सुपर डुपर हिट बना दिया था और Mandakini इसी फिल्म के चलते रातों रात स्टार बन गई थीं। पहली ही फिल्म के हिट होने के बाद इन्होंने लगातार कई हिट फिल्में दी, जिनमें डांस डांस, कहाँ है कानून और प्यार करके देखो जैसी फिल्में शामिल हैं। इन सभी फिल्मों में Mandakini के अभिनय को काफी ज्यादा प्रशंसा मिली और Mandakini Bollywood का एक चमकता हुआ सितारा बन गईं। पर जब Mandakini अपने करियर के सफल मुकाम पर थीं तो उन्होंने अचानक फिल्में करनी छोड़ दी, जहां उन्हें साल उन्नीस सौ छियानवे की फिल्म जरूरत में आखिरी बार देखा गया था और इस फिल्म के बाद इन्होंने अचानक फिल्म इंडस्ट्री को छोड़ दिया और फिल्मों से गायब हो गईं। लेकिन इनका नाम चर्चाओं में एक बार दोबारा आया जब इनका नाम गैंगस्टर दाऊद इब्राहिम के साथ जोड़ा जाने लगा। अपने करियर की ऊंचाइयों के दौरान इन्होंने गैंगस्टर दाऊद इब्राहिम से प्यार करने की गलती कर दी थी और इनकी यही गलती इनके करियर की बर्बादी का सबब बनी और इस दौरान इन्हें Bollywood में काम मिलना ही बंद हो गया था, क्योंकि अंडरवर्ल्ड डॉन का खौफ उस समय Bollywood इंडस्ट्री पर काफी था। इसी वजह से Mandakini का करियर धीरे-धीरे ढलता चला गया, जिसके बाद Mandakini ने मुंबई को अलविदा कह दिया और इसके बाद ये खबर आई कि Mandakini ने साल 1990 में Dr. Kagyur T. Rinpoche Thakur से शादी कर ली, जो कि मर्फी रेडियो के फिल्म एड में नजर आते थे, जिनसे इन्हें दो बच्चे हैं। और फिर Mandakini सदा सदा के लिए इंडस्ट्री से दूर हो गईं और आज Mandakini अपने परिवार के साथ खुशहाल जिंदगी बिता रही हैं और वो इन दिनों अपने पति के साथ मिलकर औषधि स्टोर चलाती हैं। तो दोस्तों, आपको फिल्म Ram Teri Ganga Maili में अभिनेत्री Mandakini का किरदार कैसा लगा था? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।